देखो Bandhu, सबसे पहले मैं एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, ये जो Question है integration का प्रॉब्लम नहीं है। अरे भाई, this plus this plus this equal to two दे रखा है और ये निकालने के लिए पूछ रहे हो और बोल रहे हो कि Question integration का नहीं है, बिल्कुल नहीं है। integration का यहाँ पे जीरो परसेंट यूज होगा। कहने का मतलब है कुछ यूज होगा, जीरो परसेंट तो नहीं बोल सकते, लेकिन बिल्कुल ही माइनर यूज है। इस Question का सॉल्यूशन देखिए, आपको मजा आ जाएगा और ये आइडिया आपको लेना पड़ेगा, ये आइडिया आपको यहाँ से चुराना पड़ेगा और समझना पड़ेगा कि इस टाइप के प्रॉब्लम को कैसे प्रोसीड करते हैं। चलिए पूरा Question देखते हैं। सबसे पहले देखिए सामने ही वही लिखा हुआ है, तो यहाँ पे लास्ट में देखिए कैन बी, मतलब ये मल्टी करेक्ट हो गया, एक से ज़्यादा ऑप्शन सही हो सकता है। ये एक्चुअली में तो Question JEE Advanced का हो गया, लेकिन JEE mains भी अपने तरीके से Question पूछ सकता है। ओके, तो सबसे जो अभी मेजर प्रॉब्लम है कि Question को प्रोसीड कैसे किया जाए, ठीक है ना। अब यहाँ पे जनरली बच्चे क्या करेंगे कि this plus this plus this equal to two given है, और अब सोचेंगे कि यहाँ से कुछ वैल्यू को रिप्लेस करके कुछ प्लस माइनस करके यहाँ पे किसी तरह इसको हटाया जाए, यहाँ प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, बिल्कुल नहीं होगा। ठीक है, तो इस Question को करने के लिए हम लोग क्या यूज करने वाले हैं, vector मेथड। ये चीज आपको समझना पड़ेगा, Question क्या दिख रहा है और हम कहाँ से सोच सकते हैं और क्या सोच रहे हैं, vector का यूज हो रहा है। ठीक है, अब इसके लिए क्या करना है, तो बस ध्यान में रखिए कि आपको ये लाना है। इसके लिए आपको दो vector एज्यूम करना पड़ेगा। एक vector मैंने मान लिया ए, ए को मैंने मान लिया I plus J and then plus K, ठीक है, एंड सेकेंड इज, uh, मैंने बी मान लिया, इसको मैं मान लेता हूँ F X I plus G X J and then plus, uh, H X, के नहीं, के बाद में अभी लिखना है ना H X and then K, right. ठीक है, अब दो vector मान लिया, आगे क्या, अब लगाएंगे dot product. ठीक है, तो यहाँ पे ए डॉट बी और इन दोनों vector के बीच का एंगल मैंने क्या माना है, थीटा, ये नोट कर लेना आप। तो यहाँ पे हो जाएगा magnitude of A magnitude of B magnitude of this, ठीक है, और यहाँ पे लिख लेंगे कॉस थीटा, भैया theta is the angle between A and B. Okay, तो अब ए डॉट बी निकालने, dot product बहुत आसान है। यहाँ पे मेरे पास हो जाएगा, अ, F X and then plus यहाँ पे मेरे पास हो जाएगा जी एक्स प्लस यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास H X which is equal to, दोनों को dot product निकाल रहा हूँ। ठीक है, मैग्नीट्यूड ऑफ ए कितना हो जाएगा, under root one plus one plus one, ठीक है, और मैग्नीट्यूड ऑफ बी यानी कि यहाँ मेरे पास हो जाएगा, अ, F X whole square plus यहाँ पे मेरे पास हो जाएगा G X whole square and then plus मेरे पास हो जाएगा एच एक्स होल स्क्वायर, यही होगा ना। और यहाँ पे कॉस थीटा भी लिखा हुआ है और इनटू में चलो कर देता हूँ यहाँ पे कॉस। ओके, अब ई वैल्यू कितना गिवन है, टू। ओके, यानी कि टू इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास, अ, रूट थ्री एंड यहाँ पे हो जाएगा आपके पास दिस और यहाँ पे मेरे पास हो जाएगा कॉस थीटा। आपको वैल्यू किसका निकालना है, आपको ये निकालना है ना, तो बाकी को आप इधर शिफ्ट कर लीजिए, यानी कि हो जाएगा टू अपॉन रूट थ्री और one upon cos which equal to sec which is equal to under root this, ठीक है। स्क्वायरिंग बोथ साइड कर लें, मैं यहाँ पे मेंशन करता हूँ स्क्वायरिंग बोथ साइड, यानी कि four upon three and then यहाँ पे लिख लेंगे sec square theta which is equal to मेरे पास आ जाएगा f x whole square and then plus g x whole square and then plus h x यहाँ पे लिख लेंगे होल स्क्वायर। और ये एफ एक्स होल स्क्वायर मतलब एफ स्क्वायर एक्स ही लिखा हुआ है, ये कंफ्यूज मत कर जाना, ठीक है, यानी कि ये वैल्यू सेम ही लिखा हुआ है। ओके, अब ये वैल्यू तो आ गया, अब क्या किया जाए, अभी भी यहाँ पे रख देंगे। अब इसको इंटीग्रेट integration है तो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स दे रखा है, यहाँ पे तो थीटा आ गया, ठीक है। अब यहाँ देखिए, यहाँ से और थोड़ा सा आपको एक चीज़ सोचना पड़ेगा, थोड़ा सा और दिमाग लगाना पड़ेगा। क्या देखिएगा ध्यान से। नाउ अब हम लोग जानते हैं, नाउ वी नो दैट ये जो स्टेटमेंट है यानी कि sec square theta greater than equal to one, बिल्कुल करेक्ट, ठीक है। और इसके साथ मल्टीप्लिकेशन में कितना है तो फोर अपॉन थ्री, यानी कि four upon three and then sec square theta also greater than equal to कितना हो जाएगा फोर अपॉन थ्री, राइट, ठीक है। अब ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू किसके इक्वल है, तो ये वैल्यू है आपके पास एफ स्क्वायर एक्स प्लस यहाँ पे लिख लेंगे g square x and then plus यहाँ पे लिख लेंगे h square x greater equal to कितना हो गया मेरे पास फोर अपॉन थ्री। अब इंटीग्रेट ही तो करना है, देखो एक मैंने इनइक्वलिटी जनरेट कर लिया। अब यहाँ पे इंटीग्रेट कर लेते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा integration जीरो टू यहाँ पे लिख लेंगे थ्री बाई फोर और इसको कंप्लीट दिस और यहाँ पे लिख लेंगे डी एक्स, यहाँ भी integration zero to three by four और यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। इसी का वैल्यू निकालना था क्या, तो this greater equal to यहाँ पे फोर अपॉन थ्री हो जाएगा, यहाँ पे एक्स हो जाएगा, जीरो टू हो जाएगा मेरे पास थ्री अपॉन फोर, तो ग्रेटर इक्वल टू कितना हो जाएगा वन ही तो आ जाएगा। वैल्यू पुट कर लेंगे ना यहाँ पे, ग्रेटर इक्वल टू यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ आपको फोर अपॉन थ्री और ये हो जाएगा मेरे पास थ्री अपॉन फोर, कट के वन ही तो आ गया। यानी कि ये जो मेरे पास जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू कितना आ गया greater than equal to one, यानी कि minimum value, minimum value of this, यानी कि minimum value of zero to three by four and then f square x plus यहाँ पे लिख लेंगे g square x and then plus यहाँ पे लिख लेंगे h square x and then d x, यहाँ पे लिख लेंगे डी एक्स इक्वल टू कितना आ गया मेरे पास वन आ गया, मिनिमम वैल्यू वन आ गया। और यह बोला कि इसका वैल्यू क्या हो सकता है, तो ठीक है, तो वन से ज़्यादा ही तो होगा, तो एक तो वन ही आ गया, वन से ज़्यादा और भी हो सकता है, ठीक है, ग्रेटर देन इक्वल टू वन था तो ये टू भी हो सकता है, एंड वन बाई टू नहीं हो सकता, और यहाँ पे थ्री बाई टू भी हो सकता है क्योंकि वन पॉइंट फाइव है, ठीक है। तो ये आपके पास मल्टी करेक्ट था तो तीन हो गया हमारे पास ऑप्शन करेक्ट, ठीक है। ये मिनिमम वैल्यू निकालने के लिए अगर पूछता, अगर JEE mains पूछता तो उसका आंसर कितना आ जाता, वन आ जाता। तो JEE mains भी अपने तरीके से इस क्वेश्चन को पूछ सकता है। कैसा लगा क्वेश्चन, कैसा लगा सॉल्यूशन, थैंक यू।